ज्योतिष की दुनिया में आपका स्वागत है। यदि आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यदि आप चाहते हैं कि वीडियो अपलोड होते ही आपको सूचना मिल जाए तो अलार्म बटन को ऑन करें और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना न भूलें।
नमस्कार, मैं Alok Tiwari आपका अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुछ ग्रह ऐसे होते हैं जो कमजोर स्थिति में होने के कारण अच्छे परिणाम नहीं दे पा रहे होते हैं, क्योंकि उनमें अच्छे परिणाम देने की क्षमता ही नहीं होती है। ऐसी स्थिति में कुछ अन्य ग्रह होते हैं जो उन कमजोर ग्रह की प्रबलता कम होने की स्थिति में अपने अच्छे प्रभाव से उस कमजोर ग्रह की कमी को पूर्ण कर देते हैं। दूसरी स्थिति यह भी बनती है कि जब कोई ग्रह कुंडली में खराब स्थिति में होता है और अपनी उपस्थिति के अनुसार खराब परिणाम दे रहा होता है तो कुछ अन्य ग्रह उस खराब दोषपूर्ण ग्रह के दोषों को समाप्त कर देते हैं, उसके दोषों का समापन कर देते हैं और अच्छी स्थिति सामने ला करके खड़ा कर देते हैं। लेकिन कौन से ग्रह किस ग्रह की कमजोरी या खराब स्थिति को दूर करते हैं या ग्रहों के दोषों का समापन कर देते हैं, यह बात महत्वपूर्ण होती है। इस वीडियो के माध्यम से हम इसी विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं कि कौन से ग्रह होते हैं जो किसी ग्रह की कमजोरी को भगा सकते हैं और कौन से ग्रह होते हैं जो किसी ग्रह के खराब परिणाम को, उस ग्रह के दोष को भी समापन कर देते हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं आज के वीडियो का शीर्षक। प्रस्तुत है आज के वीडियो का शीर्षक ग्रह दोष समापन। कोई एक ग्रह किसी अन्य ग्रह के दोष का समापन कर देता है, कोई एक ग्रह किसी अन्य ग्रह की कमजोरी को दूर कर देता है। तो कौन-कौन से ग्रह हैं, आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि कौन से ग्रह किस ग्रह की कमजोरी या खराब स्थिति को सुधार सकते हैं। राहु, यदि राहु खराब स्थिति में है या अच्छी स्थिति में होकर के भी परिणाम देने के योग्य नहीं है और बुध अच्छी स्थिति में है तो राहु के कमजोरी को दूर कर सकते हैं, राहु के खराब स्थिति को दूर कर सकते हैं और कुंडली में अच्छे परिणाम दे सकते हैं। राहु और बुध, यदि राहु और बुध दोनों ही कमजोर हैं तो इनकी कमजोरी को शनिदेव प्रबल कर देते हैं। यदि दोनों ही खराब स्थिति में हैं, दोषपूर्ण स्थिति में हैं, तो इनके दोषों का शनिदेव समापन कर देते हैं। राहु, बुध और शनि, यदि कुंडली में राहु, बुध और शनि तीनों कमजोर हैं और मंगल देव प्रबल हैं तो भी बात बन जाएगी। यदि राहु, बुध और शनि तीनों ही कुंडली में खराब स्थिति में हैं, दोषपूर्ण स्थिति में हैं, तो मंगलदेव यदि प्रबल हैं तो इन तीनों के दोष को समापन कर देंगे, इन तीनों के दोष को हर लेंगे।
राहु, बुध, शनि और मंगल, यदि राहु, बुध, शनि और मंगल चारों ही अच्छी स्थिति में होकर के भी कमजोर हों, अर्थात शुभ होकर के भी कमजोर हों और परिणाम देने के योग्य नहीं हों, और शुक्रदेव अच्छी स्थिति में हों, प्रबल हों, तो इन चारों ग्रहों की कमजोरी को दूर कर सकते हैं। और यदि राहु, बुध, शनि और मंगल खराब स्थिति में हो, दोषपूर्ण स्थिति में हो और शुक्र अच्छी स्थिति में हो, तो शुक्रदेव इन चारों के दोषों का समापन कर सकते हैं। राहु, बुध, शनि, मंगल और शुक्र, यदि ये पांच ग्रह शुभ स्थिति में होकर के भी कमजोर हों, परिणाम नहीं दे पा रहे हों और बृहस्पति अच्छी स्थिति में होकर के प्रबल हों, तो इन सारे ग्रहों के राहु, बुध, शनि, मंगल और शुक्र की कमजोरी को दूर करके अच्छे परिणाम ला सकते हैं। लेकिन यदि ये पांचों ग्रह खराब स्थिति में हों, दोषपूर्ण स्थिति में हों और बृहस्पति अच्छी स्थिति में शुभ हों, तो इन पांचों ग्रहों के दोष का समापन करके अच्छी स्थिति उत्पन्न कर सकते हैं। राहु, बुध, शनि, मंगल, शुक्र और बृहस्पति, यदि ये सभी ग्रह शुभ स्थिति में तो हों लेकिन कमजोर होने के कारण अपने परिणाम नहीं दे पा रहे हों, लेकिन इनके साथ ही कुंडली में बैठे हुए चंद्रदेव अच्छी स्थिति में हों, प्रबल स्थिति में हों, शुभ हों, तो इन कमजोर ग्रहों की कमी को पूर्ण कर देते हैं। लेकिन दूसरी तरफ ये सभी ग्रह राहु, बुध, शनि, मंगल, शुक्र और बृहस्पति खराब स्थिति में हो, दोषपूर्ण स्थिति में हो और चंद्रमा अच्छी स्थिति में, शुभ स्थिति में होकर के प्रबल स्थिति में हो, तो इन सारे ग्रहों के दोष का समापन कर देते हैं और अच्छी स्थिति उत्पन्न कर देते हैं। राहु, बुध, शनि, मंगल, शुक्र, बृहस्पति और चंद्र, ये सारे ग्रह कुंडली में अगर शुभ हों लेकिन कमजोर होने के कारण अच्छे परिणाम नहीं दे पा रहे हों, लेकिन सूर्य अच्छी स्थिति में हो, प्रबल होकर के शुभ स्थिति में हो, तो इन सारे कमजोर ग्रहों की कमी को पूर्ण कर सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ ये सारे ग्रह राहु, बुध, शनि, मंगल, शुक्र, बृहस्पति और चंद्र खराब स्थिति में हो, दोषपूर्ण स्थिति में हो और सूर्य अच्छी स्थिति में, शुभ स्थिति में हो, तो इन सारे ग्रहों के दोष को खत्म कर देते हैं, उस दोष का समापन कर देते हैं। अब यहां पर आप देख रहे होंगे कि केतु का नाम कहीं पर भी नहीं आया। यदि केतु कमजोर स्थिति में हो तो उसको कोई नहीं सुधार सकता, यदि केतु खराब स्थिति में हो तो उसे कोई नहीं सुधार सकता, लेकिन इतने सारे ग्रहों को सुधारा जा सकता है। और यहाँ पर सर्वे सर्वा आप देखें तो सबसे महत्वपूर्ण आपको सूर्यदेव दिखाई देंगे, क्योंकि ये सभी ग्रहों को सुधारने की क्षमता रखते हैं केतु को छोड़ करके। इसलिए आप यदि अपनी कुंडली में देखें तो ये सारे ग्रह खराब भी हो तो कोई चिंता मत कीजिए। यदि सूर्यदेव आपकी कुंडली में प्रबल हैं तो बहुत ही उत्तम है। आप सूर्यदेव को प्रबल करने का प्रयास कीजिए, बाकी ग्रहों को भी प्रबल कीजिए, उन्हें उचित स्थान पर लाइए, उनकी आराधना कीजिए, लेकिन सूर्यदेव सबसे प्रधान है। सूर्यदेव ग्रहों के राजा हैं और जब राजा ही प्रबल हो तो बाकी प्रजा क्या कर सकती है। अब आप यहाँ पर देखें तो प्रधानमंत्री बैठे हुए हैं सूर्यदेव, बाकी सांसद क्या कर सकते हैं। यदि प्रधानमंत्री आपके ऊपर छत्र छाया बना ले, अब आपके ऊपर आशीर्वाद बना ले, तो कोई सांसद आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। इसलिए आप प्रधानमंत्री जी को अर्थात ग्रहों के राजा सूर्यदेव की आराधना अवश्य कीजिए, उन्हें प्रबल करने का प्रयास कीजिए। आप एक बात और देख सकते हैं कि इस प्रकार से सूर्य सभी ग्रहों की अशुभता को तो नष्ट करने की क्षमता रखते हैं, लेकिन सभी ग्रहों की अशुभता को नष्ट करने के लिए सूर्यदेव को योग कारक और बलवान होना पड़ेगा। यदि सूर्य कमजोर हैं, अशुभ हैं, मारक हैं, तो न तो किसी ग्रह की कमजोरी को हटा पाएंगे, न तो किसी ग्रह के दोष को हटा पाएंगे। यदि सूर्य ही कमजोर हो या खराब स्थिति में हो तो वे किसी भी ग्रह की कमजोरी को न तो दूर भगा पाएंगे और न ही खराब ग्रहों के दोषों को दूर कर पाएंगे। और यदि सूर्य ही कमजोर या खराब स्थिति में हो तो सूर्य को सही करने की क्षमता किसी भी ग्रह में नहीं है। इस तरह से आपने इस वीडियो के माध्यम से जाना कि यदि कोई ग्रह कुंडली में कमजोर या खराब स्थिति में हो तो उस ग्रह को कुछ अन्य ग्रह भी ठीक कर सकते हैं, उनकी कमजोरी या उनके दोषों का समापन कराते हुए उचित लाभ दिला सकते हैं। अब अंत में आपसे एक अनुरोध है कि यदि आप मेरे इस चैनल के नए मेहमान होंगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही घंटी के बटन को ऑन कर लीजिए, जिससे कि जब जब मेरे द्वारा वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले आपको सूचना मिले और आप इसी तरह से निरंतर ज्योतिष सीखते जाएं। और यदि आपके कोई परिचित, कोई मित्र, कोई सखा, कोई रिश्तेदार ज्योतिष में रुचि रखते हों या ज्योतिष सीख रहे हों तो यह वीडियो उन तक अवश्य पहुंचाइएगा, क्योंकि यह वीडियो उनके लिए लाभदायक हो सकता है। अब मुझे आज्ञा दीजिए, मिलते हैं अगले किसी ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जय गुरुदेव।